नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाला हूँ STT क्या है, Securities Transaction Tax. अगर आप stock market कर रहे हैं या sharemarket शुरू कर रहे हैं तो आपको समझना ज़रूरी है कि STT क्या होता है, कब इसकी पेमेंट की जाती है या कब आपका STT काट लिया जाता है जब आप sharemarket करते हैं। तो एप्लीकेबल रेट क्या है, लिमिट क्या है, ड्यू डेट क्या होती है पेमेंट्स की, इसकी Return फाइलिंग के बारे में भी समझेंगे और बेनिफिट्स क्या है, क्या बेनिफिट एक आम पर्सन को, एक आम आदमी को मिलेगा अगर वो sharemarket करे या stock market करे। तो डिटेल में समझेंगे, बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा इस वीडियो के अंदर। चलिए समझेंगे। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। सो दोस्तों, समझेंगे कि Securities Transaction Tax क्या होता है। तो Securities Transaction Tax डिडक्ट किया जाता है जब आप ट्रांजैक्शंस करते हैं इक्विटी की, और इसको इंट्रोड्यूस किया गया था यूनियन बजट 2004 के अंदर। तो ऐसे STT Securities Transaction Tax जब भी आप सेल और परचेज करेंगे किसकी, सिक्योरिटीज़ की, जो कि लिस्टेड है रिकॉग्नाइज stock exchange के अंदर, तो उस केस में आपका STT काटा जाएगा। ये हर ट्रांजैक्शन पे काटा जाता है। जैसे कि अगर आप शेयर की कर रहे हैं, स्टॉक की कर रहे हैं, बॉन्ड की कर रहे हैं, डिबेंचर की कर रहे हैं, डिबेंचर स्टॉक्स की कर रहे हैं, अदर मार्केटेबल सिक्योरिटीज़ है उसके ऊपर कर रहे हैं, derivatives है उसके ऊपर भी कटेगा, ठीक है। यूनिट है, ये इंस्ट्रूमेंट है एनी कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम का, जैसे कि म्यूचुअल फंड है उसके ऊपर भी काटा जाता है, ठीक है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ है इक्विटी नेचर का, उस केस में भी काटा जाएगा। कोई इंस्ट्रूमेंट है जो डिक्लेयर है central government के द्वारा, उस केस में भी काटा जाएगा। कोई राइट या इंटरेस्ट सिक्योरिटीज़ के अंदर, तो उस केस में भी काटा जाएगा। कोई equity, equity-oriented mutual fund है, उस केस में भी यहाँ पे STT यानी Securities Transaction Tax काटा जाएगा। अब हम समझते हैं कि STT का रेट क्या होता है, कौन सी ट्रांजैक्शन पे कितने परसेंट STT काटा जाता है। तो समझो, अगर इक्विटी शेयर की ट्रेडिंग कर रहे हैं, सेल परचेज कर रहे हैं रिकॉग्नाइज stock exchange के थ्रू, तो उस केस में 0.1% का STT काटा जाता है। अगर आप mutual fund, equity-oriented mutual fund के अंदर आप ट्रांजैक्शन करते हैं सेल परचेज की, तो अलग-अलग रेट है। सेल के केस में 0.025% का रेट है और परचेज के केस में 0.1% का केस है, ठीक है। अगर आप equity-oriented mutual fund की ट्रांजैक्शन करते हैं तो, खरीद बिक्री करते हैं तो, ठीक है, सेल पे 0.05% और परचेज पे 0.1% है। इसी प्रकार से अगर आप एफ एंड ओ करते हैं तो फ्यूचर ऑप्शन पे जो रेट है STT का वो 0.01% है और ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट पे 0.017% है STT।
अभी समझते हैं कि STT की ड्यू डेट क्या होती है। देखो STT कौन STT कौन काटेगा? वो broker काटेगा जिसके प्लेटफॉर्म पे आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, ठीक है। वो काट लेगा, डिडक्ट कर लेगा जब भी आप सेल परचेज करेंगे। उसके बाद उस उस STT को गवर्नमेंट को जमा कराएगा, ठीक है। तो जो STT डिपॉजिट कराने की डेट होती है वो सात तारीख को करानी होती है, हर महीने की सात तारीख को जमा कराएगा। जिस भी महीने में डिडक्ट किया है उसके नेक्स्ट मंथ में सात तारीख तक STT को जमा कराना होता है। इसकी रिटर्न भी फाइलिंग होती है और रिकॉग्नाइज stock exchange या म्यूचुअल फंड को रिक्वायर्ड होता है कि वो फाइल करेंगे एनुअल रिटर्न, ठीक है, जो प्रिस्क्राइब फॉर्मेट है। हर साल के ख़त्म होने के बाद नेक्स्ट ईयर में थर्टी जून तक ये रिटर्न जाती है और ये एनुअली रिटर्न होती है। जो भी STT कलेक्ट किया गया है, डिडक्ट किया गया है, वो फाइल करना होता है। जिसने भी आपका SST काटा है, डिडक्ट किया है या कलेक्ट किया है, वो सभी ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे एनुअली Return फाइल करेंगी। तीस जून इसकी डेट होती है, हर साल के ख़त्म होने के बाद नेक्स्ट ईयर में तीस जून तक फाइल करना होता है। अभी अगर SST काट लिया जाए तो SST का बेनिफिट क्या होगा? तो देखो SST का बेनिफिट कैपिटल गेन पे समझना कि कैपिटल गेन पे SST का बेनिफिट क्या होता है। STT काटा जाता है आपका तो कैपिटल गेन में बेनिफिट मिलता है। देखो पहला बेनिफिट तो यह है कि शॉर्ट टर्म के अंदर आपको जो टैक्स रेट अप्लाई होगा वो पंद्रह परसेंट अप्लाई होगा, ठीक है। टैक्स रेट नॉर्मली अगर ब्रैकेट देखा जाए टैक्स का तो थर्टी परसेंट का ब्रैकेट होता है अगर ज़्यादा इनकम हो जाए तो, लेकिन शॉर्ट टर्म में आपको केवल पंद्रह परसेंट ही टैक्स लगेगा अगर STT काटा गया था। दूसरा क्या बेनिफिट होता है, देखो लॉन्ग टर्म, अगर लॉन्ग टर्म में बेनिफिट हो रहा तो अगर SST काटा गया तो उस केस में केवल दस परसेंट का ही टैक्स रेट होता है, ठीक है, अगर STT काटा गया तो। और वो भी लॉन्ग टर्म में एक लाख रुपए तक की छूट मिल जाती है। एक लाख रुपए तक की इनकम बनाते हो आप कैपिटल गेन तो उस पर टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। एक लाख के बाद ही दस परसेंट वाला रेट एप्लीकेबल होगा अगर STT काटा गया तो, Securities Transaction Tax, ठीक है। तो समझ गए दोस्तों STT क्या होता है, Securities Transaction Tax. वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।